बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome back to my channel. कैसे हैं व्यूअर्स आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। और आज मैं आपके लिए एक अच्छी और मुनफरिद सी वीडियो लेकर आई हूँ। जी हाँ, आज की मेरी वीडियो है नो makeup look के हवाले से। आज मैं आपको नो makeup look जो है वो क्रिएट करके दिखाऊंगी इंशाअल्लाह। तो चलिए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो व्यूअर्स, जैसा कि आप देख सकते हैं कि मेरे पास ये कुछ प्रोडक्ट्स हैं जिनके साथ मैं अपना नो makeup look जो है वो क्रिएट करूंगी और इंशाल्लाह बहुत अच्छे से कंप्लीट होगा। ये सब चीज़ें जो हैं, केयर जो लोशन है इसको मैं एज ए मॉइस्चराइज़र यूज़ करूंगी क्योंकि विंटर का सीज़न है, आपको अच्छे से पता है। तो स्किन के ऊपर किसी भी तरह की बेस को बिठाना या बीबी क्रीम को बिठाना जो है वो थोड़ा मुश्किल होता है। तो उसके लिए हमें स्किन जो है वो प्रॉपरली प्रिपेयर्ड चाहिए होती है, जिसके लिए मैं यहाँ पे केयर का मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रही हूँ। और फ़िलहाल मेरे पास बीबी क्रीम जो है वो अवेलेबल नहीं है। वैसे नॉर्मली नो makeup look में मैं बीबी क्रीम ही यूज़ करती हूँ, बट अभी जो है अवेलेबल नहीं है तो मैं डर्माकॉल का ये जो पेन केक है ये मैं यूज़ कर रही हूँ। और साथ में ये ब्लश स्टिक है, मेरी फेवरेट स्टिक है, मैं ख़ुद भी यही यूज़ करती हूँ। माशाल्लाह बहुत ईजिली ब्लेंड हो जाती है, ब्लेंडिंग इसकी बहुत ज़बरदस्त औसम है। इसका मैंने पहले भी आपके साथ रिव्यू किया था, आपको बताया था कि बहुत ज़बरदस्त स्टिक है, अगर आप लोगों को कहीं से भी मिले तो ज़रूर परचेज़ कीजिए। और सबसे अच्छी बात इसकी ये है कि इसको लगाना बहुत आसान है। और साथ में एक छोटा सा स्पंज मैंने लिया है, तो इसके साथ इसे हम अपना जो मेकअप है वो इंशाल्लाह कंप्लीट करेंगे। व्यूअर्स, ये केयर का मॉइस्चराइज़र जो है मैं इनके ऊपर अप्लाई कर चुकी हूँ बिकॉज़ इसकी स्किन जो थी बहुत ओवर ड्राई थी। जो कि बच्ची है ये मॉडल आपको अच्छी तरह से पता है, तो बच्चे इतना अच्छे से केयर नहीं कर पाते, थोड़े लापरवाह होते हैं। तो इसलिए मैंने खुद इसके जो फेस था उसके ऊपर मैंने एज ए मॉइस्चराइज़र मैंने केयर लोशन जो है वो यूज़ कर लिया है। आप कोई भी अच्छा सा मॉइस्चराइज़र हो वो यूज़ कर सकते हैं, टोटली ऑप्शनल है, कोई इशू नहीं है, कोई सा भी है, किसी भी कंपनी का है, आप यूज़ कर सकते हो। व्यूअर्स, ये आप देख सकते हैं मेरे पास डर्माकॉल का पेन केक है। ये बहुत छोटू सा चुन्नू मुन्नू सा पेन केक है, अच्छा खासा चल जाता है ये, मैं ख़ुद भी यही यूज़ करती हूँ। और माशाल्लाह से सर्दी में इसकी ब्लेंडिंग जो है वो ऑसम ब्लेंडिंग है। तो ये मेरे पास इसका शेड है, थोड़ा पिंकिश टोन में है, जो इस तरह की छोटी बच्चियां जो हैं उनके लिए भी अच्छा रहता है। और मुझे ख़ुद भी नेचुरल मेकअप जो है वो ज़्यादा अपील करता है। अब ये मैंने थोड़ी सी अमाउंट में ले ली है बेस, ये आप देख सकते हैं। मैं इनकी स्किन पे अप्लाई करूंगी, चूँकि बच्ची है तो ज़्यादा जो बेस है वो अच्छी नहीं लगती, इसलिए हम बहुत कम अमाउंट में अप्लाई करेंगे ताकि ईज़िली ब्लेंड भी हो जाए और नेचुरल सा इफ़ेक्ट आए। तो व्यूअर्स, ये आप देख सकते हैं बेस ऑलमोस्ट जो है वो कंप्लीट हो गई है, फिनिशिंग हो गई है। और व्यूअर्स, अब हम इंशाल्लाह अप्लाई करने वाले हैं ये आइडोफेक जो है इसका ब्लश स्टिक है, my most favourite and the best है।
ये आप देख सकते हैं व्यूअर्स, ये कुछ इस तरह की स्टिक है और बहुत ही खूबसूरत पिंकिश सा, लाइट पिंकिश सा इसका शेड है और इतना ही वो ये लगाने में भी ज़बरदस्त है। और इसकी दूसरी साइड पे आप देखें तो ये इस तरह का इन्होंने ब्लेंड करने के लिए ब्रश सा लगाया हुआ है जो बहुत ज़बरदस्त है। तो चलिए स्टिक को अप्लाई करते हैं। इस तरह से कम कम, बहुत कम कम क्वांटिटी जो है वो आपने यहाँ पर अप्लाई करनी है, ये जैसे आप देख सकते हैं। और सेम जो है वो अपोजिट डायरेक्शन पे जो चीक है उसके ऊपर भी आपने अप्लाई करने हैं। थोड़ी सी आपने इसको नोज़ एरिया पे भी अप्लाई कर देना है और इसी तरह चिन एरिया पे भी कि थोड़ा नेचुरल इफ़ेक्ट आए। बच्ची है तो बहुत हैवी लुक भी अच्छी नहीं लगेगी, इसलिए मैं थोड़ा नेचुरल इसको रखूँगी। तो व्यूअर्स अब हम इसको इसी ब्रश के ज़रिए जो मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ, इसी के साथ हम इसको ब्लेंड करेंगे इस तरह सर्कुलर मोशन में। जितनी अच्छी ब्लेंडिंग होगी व्यूअर्स उतना नेचुरल इफ़ेक्ट आएगा। इसी तरह से नोज़ एरिया जो है इसको भी आप इस तरह से ब्लेंड कर लें और then again in circular motion in second cheek जो है उसके ऊपर। तो व्यूअर्स फाइनली ये ब्लेंडिंग हमने कर दिया। आप देख लें कितनी अच्छे से ब्लेंडिंग हो गई है स्टिक की, बट मेकअप अभी कंप्लीट नहीं हुआ। ये आ, मैंने अब मैक का जो है ये पैलेट लिया है, प्रोफेशनल मेकअप पैलेट है। इसमें से मैं बहुत लाइट सा जो शेड है वो उठाऊंगी बिकॉज़ ये छोटी बच्ची है। तो इस तो व्यूअर्स अब ये देख सकते हैं इसमें मैंने ये रोज़ी रेड सा लाइट बिल्कुल पीच सा शेड मैंने जो है इसके लिए सिलेक्ट किया है, वो मैं इसके आईज़ पे अप्लाई करूँगी। और ब्रश मैंने लिया हुआ है ये वाला, तो इससे ब्लेंडिंग बहुत ज़बरदस्त होती है, तो ये ब्रश जो है इसकी मदद से मैं अप्लाई करूँगी। तो व्यूअर्स ये आप देख सकते हैं हम इनकी आईज़ पे अप्लाई कर रहे हैं। बहुत कम मैंने लिया है ताकि बहुत ज़्यादा ओवर ना लगे। तो ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह से बहुत हल्का सा शेड है और बहुत कम सा मैं इसको अप्लाई कर रही हूँ। तो व्यूअर्स शेड मैंने अप्लाई कर लिया है। अब लिप लिप पे जो है मैं इस तरह ये बिल्कुल पीच सा शेड है, लाइट सा, ये मैं अप्लाई करूँगी। ये आप देख सकते हैं इस तरह का शेड है। तो व्यूअर्स ये आप देख सकते हैं ये था मेरा ओवरऑल नो makeup look. आप देख सकते हैं लिपस्टिक मैंने इनकी पीच अप्लाई की है करके उसके अंदर मैंने थोड़ा डार्क पिंक शेड दिया है कि नेचुरल इफेक्ट आए। और देखिए माशाल्लाह से कितनी प्यारी लग रही है बच्ची, इसको किसी भी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो बहुत पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक करके शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा कि कैसी लगी वीडियो। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।